नमस्कार साथियों, मैं हूं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज के इस वीडियो में पुनः हम लोग 50 प्रश्नों का अध्ययन करने वाले हैं। पाँच पाँच प्रश्न हर विषय से रखा गया है। इस प्रकार से कुल मिलाकर के दस विषय को इसमें शामिल किया गया है। काफ़ी आनंददायक। एक बार यदि आप इसको पढ़ लेंगे तो आपका जो पढ़ा हुआ है, जो भूल चुके हैं, वह पुनः याद हो जाएगा। तो चलिए हम लोग इस प्रकार के प्रश्नों को पढ़ने का प्रयास करेंगे और उन प्रश्नों को पुनः याद करने का भी प्रयास करते हुए चलेंगे। प्रश्न की शुरुआत करने के पहले आपको याद करा दूं, यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो परीक्षा की तैयारी के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करेंगे। जब तक परीक्षा नहीं हो जाती हम लोग इसी प्रकार से अभी स्लो मोशन में चलेंगे, यानी कि धीरे धीरे उन प्रश्नों का अध्ययन करते हुए चलेंगे। लेकिन जो ही परीक्षा की तिथि संभावित हो जाएगी, परीक्षा की तिथि निश्चित हो जाएगी, तो उसके बाद हम लोग तेज गति से अनेक प्रकार के प्रश्नों को अध्ययन करेंगे। वीडियो पसंद आने पे लाइक ज़रूर करेंगे, इससे हमें अगला वीडियो बनाने की प्रेरणा प्राप्त होती है। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, भक्ति काल को कहा जाता है। हिंदी से पांच प्रश्न सबसे पहले हम लोग देखेंगे। तो भक्ति काल को क्या कहा जाता है? स्वर्ण काल, चांदी काल, डायमंड काल या इनमें सभी। तो भक्ति काल को स्वर्ण काल के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। इसके बाद हम लोग अगले प्रश्न में चलें। दूसरा नंबर प्रश्न है, को का उच्चारण स्थान है, यानी को का उच्चारण स्थान कहाँ है। उच्चारण स्थान से रिलेटेड क वर्ग हो या तो फिर ख वर्ग हो, च वर्ग हो, यानी कि व्यंजन वर्ण से जो भी वर्ण है उसका उच्चारण स्थान जरूर याद रखेंगे। तो यहाँ पे एक हम लोग उदाहरण के तौर पे लिए हैं कि को का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है। ऑप्शन है तालु, कंठ, ओष्ठ, दंत। तो यह प्रश्न आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ। अन्य वीडियो की भांति जिस प्रकार से आप सही सही जवाब भी दे रहे हैं और आप अध्ययन करने में भी, अपने आप को अध्ययन करने में भी हर प्रश्न को बारीकी से देख रहे हैं, क्योंकि आप इन सभी प्रश्नों को पढ़े हैं, सिर्फ आपको एक बार रिवीजन करने की आवश्यकता है। तो यह दूसरा नंबर प्रश्न आपके लिए मैं छोड़ा हूँ, का का उच्चारण स्थान कहाँ है। कमेंट के माध्यम से लोगों को जरूर इसकी जानकारी देंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है तीसरा नंबर, दो वर्णों के मेल को कहा जाता है। एक प्रकार की यह परिभाषा है। दो वर्णों के मेल को क्या कहा जाता है? संधि, समास, छंद या तो फिर वाक्य। तो ध्यान रखिएगा, जब दो वर्णों का मेल होता है, दो वर्ण का जब मेल होगा तो वह संधि कहलाता है। और यहीं पे बात करें कि दो व, दो पदों का, दो पदों का जब मेल होगा तो वह आपका समास कहलाएगा। तो यहाँ पूछा गया कि दो वर्णों के मेल को क्या कहा जाता है, स्पष्ट हो चुका है, संधि कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए अगला प्रश्न है तीसरा नंबर, चार प्रश्न हिंदी से होगा। तीसरा नंबर प्रश्न है, आकाश का समानार्थी है, यानी कि आकाश का समान अर्थ वाला शब्द क्या है? तो नभ तो भी है, नभ मतलब आकाश ही होता है। इसके बाद अगला ऑप्शन है गगन, तो गगन का भी अर्थ आकाश है, अंबर का भी अर्थ आकाश है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन डी होगा। इसके बाद पांचवा नंबर प्रश्न है, नयन का अर्थ है, यानी नयन का क्या अर्थ है? चक्षु, नेत्र, दोनों इनमें से कोई नहीं। तो नयन का अर्थ चक्षु भी होता है, नेत्र भी होता है। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। यहाँ से हम लोग इंग्लिश का पांच प्रश्न देखेंगे। बहुत आसान सा प्रश्न है, आप का रिवीजन के लिए, आपको रिवाइज करने के लिए इन सभी प्रश्नों को सेट किया गया है। जो जो हम लोग आगे बढ़ते चलेंगे कुछ जटिल प्रश्नों को भी देखेंगे, लेकिन सबसे पहले जो बेसिक प्रश्न है उसका अध्ययन कर लेते हैं। छः नंबर में है फिल इन द ब्लैंक्स करना है, राम एंड सीता रीडिंग। तो यहाँ पे प्लुरल हो चुका है, राम और सीता मिल करके, तो इसमें से क्या आएगा ऑप्शन में से इसे फिल करना है, is are were none of these. तो राम एंड सीता यहाँ पे आर देंगे कि बहुवचन के लिए आर हो जाएगा, ए आर ई आर। उसके बाद यदि वेयर भी देना चाहें तो यह भी होगा, यहाँ पे थोड़ा ऑप्शन में मिसिंग हुआ है। तो चलिए हम लोग एक जानकारी के दृष्टिकोण से इस वीडियो में आए हैं। तो Ram and Sita are reading यह भी हो सकता है, Ram and Sita were reading दोनों होगा। तो ऑप्शन नंबर यदि सी नहीं रहता तो बी देंगे, और यदि ए नहीं रह बी नहीं रहता तो यहाँ पे सी देते। इसके बाद अगला प्रश्न है सातवां नंबर, अमन हैज खाली स्थान है apple, A N the none, यानी कि आर्टिकल्स यहाँ पे फिल करना है। अमन हैज, अमन के पास एक सेब है, यह कह रहा है, तो एप्पल है, तो एप्पल के अनुसार से एन यहाँ पे फिल होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है आठवां नंबर, क्या मैं नहीं पढ़ता हूँ, यह ट्रांसलेशन है, तो इसका सही क्या अर्थ होगा, यानी कि सही ट्रांसलेट इंग्लिश में क्या होगा। क्या मैं नहीं पढ़ता हूँ, डज I not read, यह तो होगा ही नहीं, क्योंकि आई के साथ हमेशा डू का प्रयोग होता है। तो यहाँ पे देखिए do I know, do I not read, यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह होगा, लगा लेंगे, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा।
इसके बाद अगला प्रश्न है नौ नंबर, हु इज़ प्रीपोजिशन, यानी कि पूछा गया है कि नीचे में कौन सा प्रीपोजिशन है। एंड तो प्रीपोजिशन है ही नहीं, तो विथ, यहाँ पे विथ देखिए, यह प्रीपोजिशन के रूप में यानी के साथ या साथ साथ होता है इसका हिंदी। द तो आर्टिकल्स है और यह तो कंजक्शन है या, इसलिए आपका राइट ऑप्शन बी होगा। इसके बाद दसवां नंबर प्रश्न है, how many kind, how many kinds of tense, यानी कि पूछा गया है कि टेंस के कितने भेद हैं। तो हम लोग जान रहे हैं टेंस के तीन भेद हैं, प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस, उसके बाद होता है फ्यूचर टेंस। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे इसको सी कर लीजिएगा तो यह ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इसको डी कर लीजिएगा। तो सन टेंस के तीन भेद हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। इसके बाद हम लोग यहाँ से गणित का पुनः पांच प्रश्न देखेंगे। काफ़ी आसान सा प्रश्न है, जीरो एक दो तीन डॉट डॉट है, यह कौन सी संख्या है? तो प्राकृत संख्या यह तो होगी ही नहीं। तो प्राकृत संख्या के आगे यदि शून्य लग जाए तो यह पूर्ण संख्या हो जाती है। इसलिए आपका ऑप्शन नीचे का पूर्ण संख्या बी जो ऑप्शन है, ए वाला ऑप्शन बी नंबर, यही आपका सही होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है बारह नंबर, दो चार छः आठ है, यानी कि दो चार छः आठ कौन सी संख्या है? ऑप्शन के अनुसार हम लोग चलेंगे, प्राकृत संख्या है, पूर्ण संख्या है, सम संख्या है या तो फिर विषम संख्या है। तो क्लियर है, दो चार छः आठ दो, दो से भाग इसमें लग रहा है प्रत्येक संख्या में, अतः यह सम संख्या हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद तेरह नंबर प्रश्न है, एक और एक, एक और एक का मोसो यदि आप ज्ञात करेंगे, मोसो और लोसो ज्ञात करने के लिए कह रहा है, तो एक और एक का मोसो एक ही होगा। इसके बाद लोसो भी एक और एक का ज्ञात करेंगे तो एक ही होगा, इसलिए राइट ऑप्शन आपका बी नंबर हो जाएगा, यानी एक और एक का मोसो भी एक होगा और लोसो भी एक होगा। इसके बाद चौदह नंबर प्रश्न है, क्षेत्रमिति से रिलेटेड है, थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाने की आवश्यकता है। वृत्त की सभी त्रिज्याएं होती है, आप वृत्त जब बनाएंगे यह सेंट्रल हो गया, उसके बाद इस तरह से रेडियस बनाएंगे, त्रिज्याएं बनाएंगे, तो सभी त्रिज्याएं क्या होती है, आपस में बराबर होती है। तो ऑप्शन है बड़ा बराबर, बड़ा छोटा, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो स्पष्ट है वृत्त की सभी त्रिज्याएं आपस में बराबर होती है, ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, वृत्त की जीवाएं केंद्र से होकर जाती है। तो कह रहा है कि वृत्त की जीवाएं केंद्र से होकर जाती है, तो जीवा सबसे पहले हम लोग समझते हैं, यह केंद्र हो गया।
इस तरह से यदि केंद्र छोड़ करके चलेंगे तो यह जीवा होती है, यह जीवा हुई, यह जीवा हुई, इस प्रकार से। तो वृत्त की जो जीवाएँ हैं केंद्र से होकर नहीं जाती है। ऑप्शन नंबर बी हो गया। इसके बाद यहाँ से हम लोग इतिहास का पाँच प्रश्न देखेंगे। बहुत पॉपुलर प्रश्न है। भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड बनवाई थी, यानी भारत में जो ग्रैंड ट्रंक रोड बनवाई गई है किसके द्वारा बनवाई गई है? ऑप्शन है अशोक, शेरशाह सूरी, अकबर या तो फिर हुमायूं के द्वारा। तो ग्रैंड ट्रंक रोड बनाने का जिम्मेवारी यानी शेरशाह सूरी को जाता है। यह बी नंबर ऑप्शन सही होगा। इसके बाद अगला नंबर प्रश्न है सत्रह नंबर, महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में रहते थे? तान संगीतज्ञ थे तानसेन और किनके दरबारी यह थे, किनके दरबार में यह रहते थे? जहांगीर, अकबर, शाहजहां या तो फिर बहादुर शाह। तो आपका यहाँ पे तानसेन अकबर के दरबार में रहते थे। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है अठारह नंबर, किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया? ऑप्शन है शाहजहां, हुमायूं, बाबर, जहांगीर। तो किस मुगल शासक ने दो बार यानी कि दो बार राज्याभिषेक किया था, दो बार शासन किया था? तो आपका यहाँ पे ऑप्शन है शाह, हुमायूं, बाबर, जहांगीर। तो राइट आंसर हुमायूं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही है। इनका दो बार राज्याभिषेक किया गया था। इसके बाद अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर, शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? रायगढ़, कलानौर, रायचूर, आगरा। तो शिवाजी का राज्याभिषेक कलानौर में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका सही। इसको फिर से हम लोग देख लें, थोड़ा सा मिस हो रहा है। शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो शिवाजी का राज्याभिषेक रायगढ़ में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। इसके बाद बीस नंबर प्रश्न है, शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? पुणे, रायगढ़, कारवाड़, पुरंदर। तो शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी रायगढ़ थी। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद यहाँ से हम लोग भारतीय राज व्यवस्था के पुनः पाँच प्रश्न देखेंगे। भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? कार्यपालिका का अध्यक्ष पूछा गया है, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, विरोधी दल के नेता, भारत सरकार का मुख्य सचिव। तो भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है। Option number A is right.
इसके बाद अगला प्रश्न है बाईस नंबर, एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? यानी एक वर्ष में, एक साल की बात कही गई है, कितनी बार संसद की बैठक हो सकती है? ऑप्शन आपके समक्ष है एक, दो, तीन, चार। तो राइट आंसर आपका दो हो जाएगा, यानी कि एक वर्ष में संसद की दो बार कम से कम बैठक होनी चाहिए, अधिक जितनी भी हो जाए। इसके बाद तेईस नंबर प्रश्न है, भारतीय सेना का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? भारतीय सेना का सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति या तो फिर उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री। तो भारतीय सेना का सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति होता है, ऑप्शन नंबर ए। आगे है चौबीस नंबर, राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? यानी राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से किया जाता है, राष्ट्रपति किस प्रकार से चुना जाता है, यह पूछा गया है। प्रत्यक्ष रूप से और प्रत्यक्ष रूप से, मनोनयन द्वारा, कोई स्पष्ट प्रावधान नहीं है। तो भारत का जो राष्ट्रपति होता है उसका चुनाव, उसका निर्वाचन वो प्रत्यक्ष रूप से होता है, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला पच्चीस में हम लोग आ चुके हैं, भारत का राष्ट्रपति चुना जाता है जनता द्वारा, संसद द्वारा, राज्यसभा द्वारा, निर्वाचित सांसदों और विधानसभा सदस्यों द्वारा। आपका राइट आंसर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इज होगा सही। इसके बाद हम लोग यहाँ से 26 नंबर प्रश्न स्टार्ट करेंगे और यह प्रश्न इकोनॉमिक्स अर्थात अर्थव्यवस्था से रिलेटेड है। भारत में चंदन की लकड़ी के सर्वाधिक वन कहाँ पाए जाते हैं? चंदन की लकड़ी एक कीमती लकड़ी कही जाती है, तो यह किस वन में, किस जंगल में पाए जाते हैं, यह पूछा गया है। असम की पहाड़ियों में या तो फिर शिवालिक की पहाड़ियों में, नीलगिरी की पहाड़ियों में, सतपुड़ा की पहाड़ियों में। तो चंदन, भारत में चंदन की लकड़ी सबसे अधिक नीलगिरी की पहाड़ियों में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, भारत की प्रमुख खाद्य फसल है चावल, गेहूँ, गन्ना, चना। बहुत आसान सा प्रश्न है, भारत की प्रमुख खाद्य फसल चावल होती है, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद 28 नंबर है, चाय के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? चाय के उत्पादन में पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो चाय के उत्पादन में पहला स्थान यह रखता है, ऑप्शन नंबर ए होगा। उसके बाद उनतीस नंबर प्रश्न है, दालों का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है, यानी दाल का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश है। इसके बाद आपका उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र। तो मध्य प्रदेश यानी कि एमपी, ऑप्शन नंबर ए, दाल के उत्पादन में सबसे पहला स्थान रखता है।
आगे है तीस नंबर प्रश्न, भारत में सोयाबीन का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान। तो सोयाबीन मध्य प्रदेश में होता है सबसे अधिक, मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश के रूप में भी जाना जाता है। इसके बाद यहाँ से भूगोल का पुनः पाँच प्रश्न का हम लोग अध्ययन करेंगे। पहला प्रश्न है, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड को क्या कहा जाता है? यानी कि सूर्य के चारों ओर घूमने वाले, जो चारों ओर घूमता है उसको क्या कहा जाता है? उपग्रह, ग्रह, क्षुद्र ग्रह या तो पुच्छल तारा। बहुत सिंपल है, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड को ग्रह कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद बत्तीस नंबर प्रश्न है, अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? तारामंडल की बात कही गई है, कितने हैं? सतासी, अठासी, नवासी, इन्हीं तीनों में से ऑप्शन में से आपका सटीक मिल जाएगा। तो आपका राइट आंसर 89 यानी कि नवासी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसके बाद तैंतीस नंबर प्रश्न में हम लोग आ चुके हैं, सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? सूर्य, पृथ्वी, बृहस्पति, शनि। तो सौर मंडल का जन्मदाता सूर्य को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद चौंतीस नंबर प्रश्न, पृथ्वी के उपग्रहों की संख्या कितनी है? शून्य, वन, टू, थ्री। तो आपका राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी कि चंद्रमा एकमात्र ऐसा उपग्रह है जो कि पृथ्वी के उपग्रह की संख्या के रूप में जानी जाती है। पृथ्वी ग्रह है लेकिन चंद्रमा उपग्रह है और यह उपग्रह पृथ्वी का है। इसके बाद पैंतीस नंबर प्रश्न में हम लोग आ चुके हैं, पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। तो पृथ्वी के सबसे नजदीकी ग्रह आपका शुक्र हो गया, ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद छत्तीस नंबर कला, यहाँ से कला और संस्कृति का कुछ प्रश्न मिलेगा, यानी कि पांच प्रश्न ही मिलेगा, ज़्यादा नहीं। तो कला और संस्कृति से गायत्री मंत्र किस ग्रंथ में शामिल है? गायत्री मंत्र ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो यह आपका ऋग्वेद में गायत्री मंत्र शामिल है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसके बाद सैंतीस नंबर प्रश्न है, सर्वप्रथम शुद्ध, सर्वप्रथम शुद्ध की चर्चा किस, शुद्ध को इस यहाँ पे शूद्र पढ़िएगा, शूद्र। सर्वप्रथम शूद्र की चर्चा किस धार्मिक ग्रंथ में मिली है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद या तो फिर अथर्ववेद में है। तो सर्वप्रथम शूद्र की चर्चा ऋग्वेद में ही मिलती है, जो कि सबसे पुरानी प्राचीन वेद के रूप में जाना जाता है। इसके बाद चले अड़तीस नंबर प्रश्न में, एकमात्र वेद जो गद और पद दोनों में लिखा गया है, क्या है? ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है या तो फिर अथर्ववेद है। तो आपका गद और पद में लिखा हुआ यजुर्वेद है, यह गद और पद दोनों में संकलित किया गया है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद उनचालीस नंबर, सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? कोणार्क, पुरी, सोमनाथ। तो आपका यही राइट आंसर होगा, कोणार्क में सूर्य मंदिर स्थित है। इसके बाद चालीस नंबर में हम लोग चले, बद्रीनाथ धाम किस देवता को समर्पित है? शिव, विष्णु, ब्रह्मा या तो फिर कृष्ण को समर्पित है। तो बद्रीनाथ धाम विष्णु को समर्पित है, यानी विष्णु देवता की वहाँ पे पूजा होती है बद्रीनाथ धाम में। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अब यहाँ से पुनः हम लोग भौतिकी का यानी कि फिजिक्स का पाँच प्रश्न देखेंगे और बहुत आसान सा प्रश्न है, सिर्फ अभ्यास करने की आवश्यकता है। जूल, जूल मात्रक है, यानी कि जूल किसका मात्रक है? कार्य और ऊर्जा का, कार्य और शक्ति का, या तो फिर बल और कार्य का, इनमें से कोई नहीं। तो जूल बल, कार्य का एसआई मात्रक जूल होता है और इसके साथ साथ ऊर्जा का भी एसआई मात्रक, ऊर्जा का भी एसआई मात्रक जूल होता है। तो कार्य और ऊर्जा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। इसके बाद बयालीस नंबर में चले, दाढ़ी बनाने वाला दर्पण होता है, यानी कि हजामती दर्पण के रूप में जाना जाता है, समतल, अवतल, उत्तल या तो इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अवतल दर्पण को हजामती दर्पण के रूप में जाना जाता है। इसके बाद तैंतालीस नंबर है, गाड़ी का साइड मिरर होता है। गाड़ी का साइड मिरर के रूप में यानी कि पीछे की वस्तु को देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग ड्राइवर के द्वारा किया जाता है? अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे उत्तल दर्पण आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक। चौवालीस नंबर में हम लोग आ चुके हैं। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक डायोप्टर होता है और इसे डी से सूचित किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। इसके बाद पैंतालीस नंबर है, वेग कौन सी राशि है? सदिश है या तो फिर अदिश, यह पूछी गई है। तो यहाँ पे वेग है तो वो आया है। तो हम लोग एक ट्रिक देखे थे कि प्रायः वो वाला जितने भी शब्द हो भौतिकी का, जो भी राशि आती हो वो वाला, वह सदिश राशि होती है। तो ऑप्शन नंबर ए वेग कौन सी राशि है, तो सदिश राशि हो जाएगी। इसके बाद यहाँ से हम लोग पुनः पाँच प्रश्न देखेंगे जो कि केमिस्ट्री से रिलेटेड है। अम्ल पाया जाता है नींबू में, पानी में, केला में। तो अम्ल नींबू में ही पाया जाता है, पानी और केला में नहीं पाया जाता। ऑप्शन नंबर ए सही होगा।
इसके बाद सैंतालीस नंबर प्रश्न है, पानी होता है, पानी क्या है? अम्लीय है, क्षारीय है या तो फिर उदासीन है। तो आप जल यानी कि पानी की बात करेंगे तो यह हमेशा उदासीन होता है। यदि अम्लीय और क्षारीय हो जाए तो वह शुद्ध पीने के लिए नहीं होता है, इसलिए जो सामान्य पानी है वह उदासीन होता है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इसके बाद अड़तालीस नंबर प्रश्न है, हाइड्रोजन है गैस, ठोस, द्रव, मिश्र। तो निश्चित रूप से हाइड्रोजन एक गैस के रूप में है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। इसके बाद अंतिम प्रश्न है पचास नंबर, परमाणु संख्या के आधार पर बना होता है। तो परमाणु संख्या के, परमाणु संख्या के आधार पर आधुनिक आवर्त सारणी का निर्माण हुआ। और मेंडलीफ की आवर्त सारणी की बात करें तो यह परमाणु द्रव्यमान के आधार पर बनाया हुआ है। इसलिए यहाँ पे यह जो उनचास नंबर प्रश्न पूछा गया है यह परमाणु संख्या के आधार पर आधुनिक आवर्त सारणी का निर्माण हुआ, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद अंतिम प्रश्न है पचास नंबर, अक्रिय गैस है। अक्रिय गैस क्या है? हाइड्रोजन है या तो फिर आपका हीलियम है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है। तो अक्रिय अर्थात निष्क्रिय गैस आपका हीलियम है, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इसे एच ई से इस प्रकार संकेत से सूचित किया जाता है। तो इस प्रकार से इस वीडियो के माध्यम से हम लोग कुल पचास प्रश्नों का अध्ययन किए, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है परीक्षा के लिए, और जो एक आसान सा प्रश्न की बात कही गई है उसी प्रकार के प्रश्नों को शामिल किया जा रहा है। बस आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, good bye.